है यवेवरिवान विल्कम बएक तो मैई चैनल प्रन साहाँ में आप लोगों के साथ शार करूंगी और रिविवीग करूंगी जो की है मिरा वैल रोज असंजियल पैशल सिस्ट मास्क के बारे में एंड इसके साथ साथ मैं आप लोगों को विकली स्किन के बारे में में बताऊंगी अगर आप लोगों की ड्राइ स्किन है तो इसी तरह से आप अपनी विकली एक बार चाहे संडे सप्टरडे जब भी आप फ्री हो तो इसी तरह आपकी अपनी स्किन को क्यार करिये एंड शीट मस्ट अप्लाई करने से पहले क्या क्या करना जरूरी है वो मैं आप लोग बताऊंगे तो फ्रेंड्स पहले अपनी फेस को अच्छे फेश वास या फिर क्लेंजर से साफ कीजिए पहल से पहलेक्ट छेश पमाइस करना जदो है अपनी फेस को वासर कर लिया है मैं इसके बाद्र ऊच्छे भी पार्ट मैं युष करूंगे यह जो है मायरा का अपनी फेस को स्क्राब करना ज़रूरी है अगर आप लोगी इसके बाद मैंने यह मैंने लिया है यह जो फेस सीट मास्क फ्रेंट्स इसको अप्लाई अप्लाई आप स्क्रब के बाद अपनी फेस को अच्छे से टैप कीजी अपनी को अच्छे से टावल से साफ किजीए एंड जो सिट मास्क है उसको अपलाई कीजिए फ्रेंड्स यह जो सिट मास्क की आपकी स्किन को हाइड़ेट रखता है इसकिन को मौस्टुराइज प्रवाइड करता है एंड देन सकिन को यह ग्लोईंग भी प्रदान करता है यह बहुत से प्रेंट्स कर सकते हो फ्रेंट्स यह जो सिट मास्क के सिकन को deeply हाइड्रेट करता है सकिन को deeply glowing बनाता है फ्रेंट्स मुझे यह बहुत अच्छा लगता है यह जो सिट मास्क है क्यूंकि मेरी dry skin है इसलिए मैं यह रोज का जड़ा-dar use करती हूं आप लोग अपने स्कीन के हिसाब से आप लोग सिट मास्क यूज कीजिए वैसा तो सिट मास्क कभी स्कीन के लिए आता है यह जो है वह हाइड्रेटिंग वाला सिट मास्क था इसलिए मैंने यह पर्चेस किया क्यूंकि मेरी बहुती ज्यादा ड्राइ स्कीन है फ्रेंड्स आप लोग भी इसी थरा एट लिस्ट विकली एक बार अपनी स्कीन को इसी तरा जो है क्यार करिये पहले फेश वस्क देन स्क्रब देन सिट मास्क नहीं है तब लोग फेस पेक भी यूज कर सकते हो यह मेरी स्कीन को जरा है वो डोपी हाइडरेट करता है एन मुझे बहुती पसंद है फ्रेंड्स यह जो सीट मास्क है यह स्वेशली डिजाइन किया गया है इंडियान मैन एंड ओमें चाहिन दोकर कर सकते हैं इस सिट मास्क को यह बहुत ही हाइडरेटिंग सिट मास्क है So friends, I hope अपर लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक केजिए, शेयर केजिए अब मेरे चैनल पर नहीं है तो सबस्क्राइब